इस कहाने की शुरुआत में एक लड़की को दिखाया जाता है जो 20 सड़क पर गाड़ी रोप कर फोन पर किसी से बात कर रही है इस लड़के का नाम मिया है तरसले फोन पर किसी से बात नहीं कर रही है बलकि ये अपनी लाइने याद कर रही है ये लड़की एक एक्ट्रेस है और आज इसका ओडिशन है और तबी मिया की गाड़ी के सामने एक गाड़ी हौन बजाते वे लुगती है क्योंकि उसकी गाड़ी को मिया की गाड़ी की वज़े से साही नहीं मिल रही होती इस गाड़ी में एक handsome लड़का होता है जिसका नाम सेबेस्टियन होता है मिया सेबेस्टियन को एक angry look देती क्योंकि उसके हौन की वज़े से वो disturb हो गई थी और सेबेस्टियन वाँ से हौन बजाता हुआ चला जाता है इसके बाद मिया एक coffee house जाती है जहां पर वो job करती है और तब ही उसे audition का message आता है मिया भागते वे अपने audition के लिए जाती है और जब वो perform कर रही होती है तब ही audition room के अंदर एक और लड़की आती है दरसल casting director का call आया होता है और इस वज़े से मिया का audition खराब हो जाता है मिया अपने room में वापस जाती है जहां वो अपनी दो room meets के साथ रहती है उसकी room meets कहती है कि आज हम हॉलिवूड की पार्टी में जाएंगी हो सकता है कि वह तो में कोई पसंद कर ले और तुमारा career बन जाए मिया उनके साथ उस पार्टी में चली जाती है लेकिन वो पार्टी में बहुत बूर हो रोई होती है इसलिए पार्टी से भाहर निकल जाती है लेकिन जब वो भाहर आती तो देखती है कि उसकी गारी वहाँ पर नहीं होती क्योंकि उसने अपनी गाड़ी नो पार्किंग जोन में लगा दी थी इसलिए उसकी गाड़ी को पुलिस वहां से उठा कर ले गई होती है और अब मिया पैदली अपने घर की और जाने लगती है जब वो एक रेस्टरॉन के आगे से गुजरती है जिसका नाम सेबेस्टियन है दरसल आज क्रिस्मस होता है इसलिए रेस्टरॉन के मैनेजर ने सेबेस्टियन को कहा होता है कि उसे क्रिस्मस के ट्रेडिशनल सॉंग्स का म्यूजिक ही प्ले करना है लेकिन जब सेबेस्टेन देखता है कि उसके प्यानों की धुन को कोई भी इंजॉई नहीं कर रहा, सब आपस में बाते कर रहे हैं, तो वो जैज म्यूजिक प्ले करना शुरू कर देता है, जो उसने खुद कंपोस किया है, क्योंकि उसे जैज म्यूजिक से बहुत प्यार है, तबी वहाँ पर रेस्टॉरॉंट का मेनेजर आ जाता है, और इस बात के लिए वो उसे नोखरी से निकाल देता है, आलगर कि सबेस्टेन मेनेजर को बोलता भी है कि आज क्रिस्मस है, आज ऐसा मत करो। लेकिन मेनेजर उसकी बात नहीं सुनता और उसे नोखरी से निकाल इस वज़े से उसका mood off हो जाता है तब ही मिया उसकी तरफ उसे compliment देने के लिए आती है लेकिन उसका mood पूरी तरह से off होता है इसलिए वो उसकी बात बिना सुने वहां से निकल जाता है मिया को ये बात अजीब लगती है अब कुछ महीने पीच जाते है और एक बार जब मिया पूल पार्टी में जाती है तो वहां पर एक orchestra होता है जहां पर Sebastian भी होता है वहां पर प्यानों बजा रहा होता है मिया उसे पैचान लेती है और वो एक song की demand करती है इसके बाद Sebastian मिया के पास आता है क्योंकि मिया को Sebastian ने भी पैचान लिया होता है और वो उस रात के लिए उ गाड़ी कुछ दूर पाक की होती हैं उसी ले इन दोनों को पैदल चलना पड़ता है और यह दिखते हैं कि वहाँ ह पर एक बहुत खूबसूरत नजाऱा और वो वापस उसी तरफ चला जाता है जिस तरफ से अभी वो आया था यानि कि वो जान बुचकर मिया की साथ यहां तक आया था उसकी गाड़ी वहीं पर होती है जहां से दोनों आये थे दरसल ये Warner Brothers का Coffee House है जो Hollywood की बहुत बड़ी बड़ी फिल्में बनाते हैं Mia Sebastian से पूछते है कि तुम यहाँ कैसे Sebastian कहता है कि मेरी कुछ मिटिंग्स थी और इसके बाद Mia और Sebastian Coffee House से निकल जाते है Mia Sebastian को Warner Brothers का भार का स्टूडियो दिखाती है जहाँ पर शूटिंग भी चल रही होती है Mia Sebastian को कहते है कि उसकी आंट एक एक्ट्रेस थी उनके साथ उनकी बहुत सारी पुरानी फिल्में देखा करती थी और बच्पन में वो प्ले भी लिखा करती थी और तभी से उसे एक एक्ट्रेस बनने का शौक है और वो अपनी जिन्दगी में सिर्फ और सिर्फ एक्ट्रेस बनना चाहती है Sebastian उसे बताता है कि उसे jazz music से बहुत प्यार है और वो उसकी जिन्दगी है Mia कहती कि उसे jazz music बिल्कुल पसंद नहीं है ये सुनते ही Sebastian चलते चलते रुख जाता है वो Mia को एक jazz club ले जाता है जहांपर jazz music बच रहा होता है और वो Mia को पूरे जोश के साथ jazz के बारे में उसकी details के बारे में बताता है और साथी साथ ये भी कहता है कि jazz music खत्म हो रहा है वो मर रहा है इसलिए मैं अपना एक jazz club खोलना चाहता हूँ जहांपर सिर्फ और सिर्फ jazz music बनेगा जहांपर creativity होगी जहांपर लोग सिर्फ jazz music सुनने के लिए आएंगे इसके बाद Mia वाश्रूम में जाती है और तब ही उसे कॉल आता है और ये कॉल कास्टिंग डिरेक्टर का होता है जहांपर उसने audition दिया था दरसल उसे second round के लिए बुराया गया है और जब Mia ये बाद Sebastian को बताती है तो ये दोनों बहुत खुश होते है Sebastian उसे कहता है कि Rebel Without a Cause दरसल ये एक movie का नाम है लेकिन ये movie Mia ने नहीं देखी होती और Sebastian उसे कहता है कि तुम्हें ये movie देखनी चाहिए लेकिन वो अपनी एक line भी complete नहीं कर पाती कि casting director उसे thanks कह देता है यानि कि उसका audition हो गया वो समझ जाती है कि उसका selection नहीं हुआ इस बाद से बहुत upset हो जाती है और जब वो घर जा रही होती तो उसे वही theater दिखता है जहाँ पर शाम को उसे Sebastian के साथ movie देखनी है और उसके चहरे पर smile आ जाती है इसका मतलब यह है कि Sebastian का साथ उसे कही ना कही खोशी देता है वो से पसंद करती है और शाम को जब वो movie देखने के लिए तैयार हो रही होती है तब ही वहाँ पर Greg आता है इसलिए उसने Sebastian को commitment किया था हाला कि मिया वहाँ पर होती है लेकिन उसका दिलो दिमाग वहाँ पर नहीं होता क्योंकि उस Sebastian के साथ movie देखने जाना चाहती थी और बहुत दिर तक अपने आपको कंट्रोल करने के बाद वह अपने boyfriend Greg से कहती है कि मुझे जाना होगा और वहाँ से सीधा थेटर आ जाती है जहां पर फिल्म शुरू हो चुकी होती है थेटर के अंदर पूरी तरह से अंधेरा होता है लेकिन फिर भी वह Sebastian को डून लेती है ये दोनों फिल्म देखना शुरू करते है और धीरे धीरे इन दोनों का हाथ एक दूसरे से ठकराता है और इसके बाद ये दोनों एक दूसरे को किस करने के लिए एक दूसरे के और बढ़ते है लेकिन तब ही फिल्म में कुछ खराबी हो जाती है और लाइट जल जाती है इसके बाद ये थेटर से निकल जाती है और एक isolated जगा पर जाकर एक दूसरे के साथ डांस करती है और पहली बार एक दूसरे को किस भी करती है अब ये दोनों relationship में ये एक दूसरे के साथ गूमते हैं टाइम स्पेंट करते हैं एक दूसरे की काम की respect करते हैं और एक दूसरे को motivate भी करते हैं और एक सुबह जब सेबेस्टियन मिया के घर पर होता है तो मिया की मौम का call आता है और जब मिया की मौम सेबेस्टियन के बारे पूछते क्यों क्या करता है जिसने उसे अपने बैंड में जैज म्यूजिक प्ले करने का आफर किया था और अब सेबेस्टियन उसके आफर को accept कर लेता है हाला कि ये उस तरह का जैज म्यूजिक नहीं होता जिस तरह का सेबेस्टियन बजाना चाता है दरासर वो traditional jazz music play करना चाता है जो से यहाँ पर बहुत ज्यादा play करने का मौका नहीं मिलेगा सेबेस्टेन अपनी jazz club की job को छोड़ देता है और इस band के साथ काम करना शुरू कर देता है जहां पर उसे हबते के 1000 डॉलर्स और टूर का सारा खर्चा उने की तरफ से दिया जाएगा वहीं दूसरी तरफ मिया भी अपना audition फेल होने के बाद कैफी की job को छोड़ देती है और वो writing करना शुरू करती है जैसे वो बच्पन में किया करती थी दरतल सेवेस्ट्ट्रिन ने उसे सजेस्ट किया था कि उसे एक सोलो प्ले लिखना चाहिए और खुद उसे परफॉर्म करना चाहिए और अब ये दोनों के दोनौं अपने करियर में अपनी जिनदगी में आगे बढ़ने के लिए मेहनत करना शुरू करती है सेबेस्टिन अपने दोस का बैंड जॉइन करने के बाद बहुत ज़्यादा बिजी हो जाता हूँ लगा था टूर पर रहता है उसकी लाइफ अब लगबख सेटल हो चुकी उसको फेम भी मिल रहा होता है और एक रात मियाज उसे कॉल करती हूँ वोसे कहते कि मैं तुम्हें मिस कर रही हूँ कुछ और तुम अपना जैज कलब खूरना चाथे ते जहाँ पर प्यॉर जैज म्यूजिक बजएगा सबेस्टिन को उसकी बार समझ में नहीं आती वो कहते हैं कि जब मैं नाकामियाप था तब तुम मुझे ज़्यादा पसंद करती थी और इन दोनों की बीच में यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स होना शुरू हो जाती है सेबेस्टिन कहते हैं कि तुम भी यह चाहती थी कि मेरे पास एक पर्मनेंट जॉब हो एक पर्मनेंट इंकम का सोर्स हो वो कहते हैं कि हाम ऐसा चाहती थी ताकि तुम अपनी जिंदगी का अपना अच्छे से ध्यान रख सको और साथी साथ अपनी सपने को अपनी जैस क्लब को स्टार्ट कर सको और इसकी वाज़े सिर्फ तुम हो अपनी टूर पर चला जाता है और ठीक दो हबतों बाद मिया का प्ले होता है जिसके यो काफी वक्से तैयारी कर रही थी ये एक सोलो प्ले है जिसमें उसे पूरा एक्ट खुदी करना है लेकिन इस प्ले को देखने के लिए बहुत कम लोग आते हैं और जब प्ले खत्म हो जाता है और लोग जा रहे होते है तो वो उसके प्ले को बिलकुल भी अप्रिशेट नहीं करते है इस बाद से मिया पूरी तरह से टूट जाती है सेवेस्टिन भी इस प्ले को देखने नहीं आया होता है क्योंकि आज रात को उसका फोटो शूट होता है और जब वहाँ पहुंसता है तो प्ले खत्म हो चुका होता है मिया इस बास से उससे बहुत नाराज होती है साथे साथ इस बास से भी उसका दिल तूट गया होता है कि लोगों ने उसे अप्रिशीट नहीं किया और नहीं लोग प्ले देखने के लिए आए मैं अपने आपको और इंबेरस नहीं कर सकती थी मैंने जितनी कोशिश करनी थी कर ली अब मुझसे नहीं होगा मैं अपनी मॉम के घर जा रही हूँ और वो सेबेस्टिन से नाराज होकर ब्रेक अप करकर वहाँ से अपनी मॉम के घर निकल जाती है कुछ दिन बाद सेबेस्टिन को एक कॉल आता है और ये कॉल एक कास्टिंग डिरेक्टर का होता है वो कहती है कि मिया अपना कॉल रिसीव नहीं कर रही इसलिए हमने आपको कॉल किया है दरसल मिया ने एडिशनल नंबर में सेबेस्टिन का नंबर लिखवा दिया था और ये एक कास्टिंग डिरेक्टर का कॉल होता है जो मिया का पले देखने के लिए गई थी और अब वो चाते है कि मिया उसकी फिल्म के लिए आओडीशन दी सेबेस्टिन को जबी पता चलता है तो वो मिया की मॉम की घर जाता है और मिया को बताता है कि तुम्हारा शो एक कास्टिंग डिरेक्टर ने देखा था उसे तुम्हारा काम बहुत पसंद है वो एक बहुत बड़ी फिल्म बना रहा है और उस फिल्म के लिए वो तुम्हारा ओडिशन लेना चाता है मिया कहती कि अब मैं काम छोड़ चुकी मैं कोई ओडिशन देने नहीं जाओंगी मैं हजारों ओडिशन दे चुकी हूँ और हर जगा मुझे रिजेक्शन मिला है शायद मैं इस प्रोफिशन के लिए नहीं बनी सेबेस्टिन कहता है कि तुम सबसे बहतर हो और तुम्हें मेरे साथ कल ओडिशन देने के लिए चलना होगा मैं सुबह 8 बजे तुम्हारे घर के बार गाड़े लेकर पहुँच जाऊंगा वो कहती मैं नहीं आऊंगी सेबेस्टिन अगली सुबह घर के बहार पहुँच जाता है और मिया तैयार होकर बहार आती वो आडिशन दे निकले जाती है और आडिशन के बाद वो सेबेस्टिन से मिलती है सेबेस्टिन को पूरा यकीन है कि उसे इस ओडिशन से फिल्म मिल जाएगी लेकिन मिया का पास्ट एक्सपीरेंस ऐसा होता है जिसकी वज़े से उसे अपने आप पर कॉन्फिरेंस नहीं है सेबेस्टिन मिया को एंकरेज करता है कि जो अपनी जिन्दगी में करना चाती थी जो बनना चाती थी वो सपना उसे कभी नहीं छोड़ना बलकि अपनी पूरी जिन्दगी को एक्टिंग के लिए डिवोट करना है यहाँ पर यह दोनों यह भी डिसकस करते हैं कि यह दोनों हमेशा एक दूसरे को प्यार करेंगे लेकिन अब इनके रास्ते अलग अलग हैं इन्हें अलग अलग अपनी जिन्दगी को अपने सपनों को चेस करना होगा हाला कि सपेस्टिन अब एक सकसेस्फुल मिजिशिन बन चुक है दिरे दिरे वक्त बीटता है और पास साल बाद हमें दिखाये जाता है कि मिया उसी कॉफी शॉप में जाती है जहां पर कभी वो जॉब किया करती थी और अब वो एक काम्याब एक्ट्रेस है जब वो इस कॉफी शॉप में जॉब किया करती थी और यहां पर कोई सेलेबरिटी आता था तो वो उन्हें इसी तरह से देखती थी आज जैसे सब उसे देख रहे है और ये उसका एक सपना था कि एक दिन वो इस कॉफी शॉप में इसी तरह से आए जो कि आज उसका सपना पूरा हो चुका है साथी साथ उसकी शादी भी हो चुकी है उसकी एक बेटी है वो अपनी जिन्दगी में खुश है लेकिन उसकी शादी सेबेस्टियन से नही हुई उसके पती का नाम डेविड है और एक रात को जब मिया के हस्बिन डेविड उसे एक जैस कलब मिले जाती है तो मिया उस कलब का लोगों देखती है और उसमझ जाती है कि ये सेबेस्टियन का जैस कलब है क्योंकि ये लोगों आज से कई साल पहले मिया ने सेबेस्टियन के जैस कलब के लिए बनाया था जब ये दोनों रिलेशन्शिप में थी इसके बाद मिया देखती है कि सेबेस्टियन माइक पर कुछ बोल रहा होता है सेबेस्टियन भी मिया को देख लेता है और कुछ फलों के लिए वो पूरी तरह से खामोश हो जाता है दरसल सेबेस्टियन का भी सपना पूरा हो चुका है जिस तरह का जैस कलब वो हमेशा से खोलना चाता था अब उसने वो जैस कलब खोल दिया है और इसके बाद वो अपना और मिया का फीवरिट लब नंबर प्यानों पर प्ले करता है और जब वो नंबर बसता है तो मिया और सेबेस्टियन दोनों अपने सपनों की दुनिया में खो जाते है इन दोनों को ऐसा लगता है कि ये दोनों कभी एक दूसरी से जुदा हुई नहीं और आज भी ये दोनों एक साथ है लेकिन इस फिल्म का अंती इस फिल्म को खास बनाता है दरसल ये फिल्म हमें उस दुनिया का आइना दिखाती है जिस दुनिया में हम रहते हैं जहां पर हमेशा सब कुछ अच्छा नहीं होता जहां हमेशा हैपी एंडिंग नहीं होती जहां एक दूसरे की जिन्दगी में लोग बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं जिस तरह से सेवेस्टेन ने मिया की और मिया ने सेवेस्टेन की जिन्दगी में किया अगर सेवेस्टेन की जिन्दगी में मिया नहीं आती तो वो कभी भी अपने दोस्त का बैंड जॉइन नहीं करता और बहुत बड़ा प्यानिस्ट नहीं बन पाता और बाद में नहीं अपने सपने को पूरा कर पाता जो कि उसे जैस कलब खोलना था साथी साथ अगर मिया की जिन्दगी में सेबेस्टियन नहाता तो उसका सपना कभी भी पूरा नहीं पाता वो कभी एक एक्ट्रेस नहीं बन पाती क्योंकि वो एक दूसरे की इंपोर्टेंस को जानते हैं इस फिल्म को 11 अलगलग केटेगरीज में आसकर में नॉमिनेट किया गया था जिसमें से 5 इस फिल्म ने जीते एमा स्टोन जिन्नोंने मिया का किरदार किया था उने बेस्ट एक्टरस का आसकर आवार्ड मिला और साथ इस पिक्चर ने बेस्ट फिल्म का आसकर आवार्ड भी जीता ये फिल्म सन 2016 में रिलीज हुई थी आईमजीबी पर इसकी रेटिंग है आठ इस फिल्म का बजट था 30 मिलियन डॉलर्स और बॉक्स आफिस पर इसने कमाई की थी 447.4 मिलियन डॉलर्स की उमीद करते हैं कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी